हे फ्रेंड्स, नमस्कार। जो भी स्टूडेंट्स NITTTR Chandigarh का एमटीएस का एग्ज़ाम देने वाले हैं, उनके लिए इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस इस वीडियो में है। तो ये जो एग्ज़ाम होगा, आपको पता ही है, संडे को होगा, ट्वेंटी एथ जनवरी को होगा और इसके एडमिट कार्ड जो हैं वो साइट पर आज से आ गए हैं, क्योंकि लिखा था कि ट्वेंटी फोर जन से आ जाएँगे। तो जहाँ पर आपको अपने अकाउंट के अंदर लॉगिन करना है और जब जहाँ पर भी आपका इंस्ट्रक्शन एप्लीकेशन फॉर्म उसके नीचे जो है रेड कलर में आपको मिलेगा एडमिट कार्ड लिखा हुआ, आपको उस पर क्लिक करना है तो आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। और जो आपका एडमिट कार्ड है उसमें उसका आपको एक क्लियर प्रिंट आउट निकलवाना है, जैसे उसमें दिया हुआ है। फोटोकॉपीज़ और इम्प्रॉपरली प्रिंटेड एडमिट कार्ड जो है वो एक्सेप्टेबल नहीं होगा। और आपको जो एग्ज़ाम वेन्यू में जब आप जाएँगे तो आपको एडमिट कार्ड के साथ आपके एडमिट कार्ड पर नीचे एक खाली स्पेस दिया है फ़ोटो के लिए, वहाँ पर आपको अपना लेटेस्ट फ़ोटोग्राफ वहाँ पर पेस्ट करना है। आपका फ़ोटोग्राफ जो है थ्री मंथ से ज़्यादा पुराना नहीं होना चाहिए, इसमें लिखा है। और उसके साथ ही आपको इनमें से कोई भी एक वैलिड जो है ओरिजिनल फ़ोटो आईडी प्रूफ लेना है। आप एग्ज़ाम सेंटर में सिर्फ अपना एडमिट कार्ड और उसके साथ जो है एक फ़ोटो आईडी प्रूफ लेकर के जाएँगे। और इनमें से मतलब अगर आप डिजिटल फॉर्म में शो करेंगे तो वो नहीं माना जाएगा। आपको ये जो है ओरिजिनल इसकी हार्ड कॉपी ही लेकर के जानी है किसी भी आईडी प्रूफ की। और जो एंट्री रहेगी आपकी वो आपकी नाइन थर्टी से स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि आपका एग्ज़ाम जो है वो ग्यारह बजे से लेकर एक बजे तक है, इलेवन टू वन ओ क्लॉक। तो इस टू आवर्स का आपका एग्ज़ाम है और एंट्री जो है आपकी एग्ज़ाम स्टार्ट होने से पंद्रह मिनट पहले जो है क्लोज़ हो जाएगी। टेन फोर्टी फाइव पर लास्ट एंट्री परमिटेबल है। और जो सेंटर होगा वहाँ पर आपका फोटोग्राफ और थंब इम्प्रेशन भी डिजिटली लिया जाएगा। और जब जब तक एग्ज़ाम ड्यूरेशन कंप्लीट नहीं हो जाती आपको वहाँ से निकलने नहीं दिया जाएगा। मतलब पूरा एक बजे ही आप सेंटर से एग्ज़ाम अपना वो दे करके निकल सकते हैं। ओ एम आर शीट आपको प्रोवाइड की जाएगी। और ये जो चीज़ें हैं आपको इनमें से कुछ भी वहाँ पर नहीं लेके जाना है, जैसे कि इलेक्ट्रॉनिक वॉच वगैरह कुछ भी, मतलब कोई भी ऐसा डिवाइस नहीं लेकर के जाना है आपको। ऑर्नामेंट्स जैसे कि आप रिंग, इयरिंग, नोज पिन आपने कुछ भी डाला है, नेकलेस, सब कुछ आपने उतार देना है, ये वाली चीज़ें नहीं लेकर के जानी है। वॉलेट भी अलाउड नहीं है, हालाँकि करेंसी नोट्स जो हैं वो अलाउड होते हैं, कॉइन्स को छोड़ के करेंसी नोट्स आप लेकर के जा सकते हैं। और कोई भी खाने का सामान वहाँ पर अलाउड नहीं होगा ले जाना साथ में। आपकी जो भी आप कपड़े पहनते हैं उसमें लार्ज बटन नहीं होने चाहिए। शूज़ अगर आप डालते हैं तो उसमें जो सोल है उसका ज़्यादा मोटा नहीं होना चाहिए। तो इन चीज़ों का आपको ध्यान रखना है, नहीं तो आपको एंट्री नहीं मिलेगी। और इसके साथ ही एक और ज़रूरी चीज़ कि आपको जो है इसमें ओ एम आर शीट जो कुछ कैंडिडेट्स पूछ रहे थे कि आपका जो एडमिट कार्ड होगा उस पर लिखा हुआ होगा कि नहीं, तो इंस्ट्रक्शन में आप देख लीजिएगा अगर आपको मिलता है तो। वैसे मैं आपको बता दूं कि ये ऑफलाइन ही एग्ज़ाम होगा, ओ एम आर शीट आपको दी जाएगी और उसमें बबल्स आपको जो है फिल करने हैं और हंड्रेड एम सी क्यूज़ आपके आएंगे, वन मार्क का हर एम सी क्यू होगा, नेगेटिव मार्किंग भी होगी। और जो इसमें इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेजेस में आपका पेपर आएगा, सिर्फ लैंग्वेज को छोड़ के, जैसे कि इंग्लिश के क्वेश्चन सिर्फ इंग्लिश और हिंदी के हिंदी, बाकी जो है जैसे आपकी जनरल अवेयरनेस, कंप्यूटर और जो आएगा उस मैथ्स न्यूमेरिकल एबिलिटी, वो सब जो है बायलिंगुअल प्रिंट होंगे। और फोर फोर जो है आपको ऑप्शंस दिए जाएंगे। जो नेगेटिव मार्किंग होगी वो वन फोर्थ होगी, पॉइंट टू फाइव मार्क आपका जो है आपके गलत आंसर के लिए डिडक्ट हो जाएगा। अगर आपको आंसर नहीं पता है और आप अगर उसको उस ऑप्शन को खा उस क्वेश्चन को खाली छोड़ देते हैं तो उसके लिए जो है आपका कोई मार्क नहीं कटेगा, उसकी कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। और बाकी आपको बस यही ध्यान रखना है इन्हीं चीज़ों का। सबसे पहले कि आपको क्या, आपको एडमिट कार्ड लेकर के जाना है, उस पर आपको फ़ोटो पेस्ट करना है, रिसेंट फ़ोटोग्राफ होना चाहिए और सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, आपको खुद ही साइन करनी है उस पर। साइन जो है फ़ोटो के अक्रॉस किए जाते हैं, आधा पेपर पर और आधा जो है आपके फ़ोटो पर आना चाहिए। दूसरी चीज़ आपको जो मेन बताई है फ़ोटो आईडी प्रूफ, तो आपका लाइसेंस है, आधार कार्ड है, वोटर कार्ड है, कुछ भी वैलिड फ़ोटो आईडी प्रूफ जो है वो ओरिजिनल होना चाहिए। ये चीज़ आपको लेकर के जानी है। और कोई भी डिबेर्ड आइटम लाइक ज्वेलरी या फिर large button clothes, high sole shoes, ये आपको कैरी नहीं करनी है। तो उम्मीद है आपका एग्ज़ाम अच्छा होगा। ऐसी ही और जानकारी के लिए आप हमसे जुड़े रहिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। Thanks for watching this and all the best for your exam.